अपराधी बाबा में आपका स्वागत है। आज के इस एपिसोड में आज की सनसनीखेज खबर, देश के जाने माने ओलंपिक मेडल विजेता हरियाणा के सुशील कुमार गिरफ्तार। जी हां, सही सुना आपने। काफी दिनों से वांटेड चल रहे सुशील कुमार और उनके साथ ही अजय को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। फरार चल रहे सुशील कुमार पर एक लाख रुपए का इनाम तक रख दिया गया था। आखिर ऐसा क्या हुआ कि देश की शान, युवा पहलवानों के आदर्श माने जाने वाले सुशील कुमार आज पुलिस के गिरफ्त में है। बेशक आप ये जानना चाहते होंगे तो बिना देर किए आइए आपको बताते हैं क्या है मामला। दिल्ली के छत्रसाल स्टेडियम में पहलवान सागर धनखड़ की हत्या के बाद से फरार चल रहे ओलंपियन पहलवान सुशील कुमार को दिल्ली की स्पेशल टीम ने आज सुबह मुंडका इलाके से गिरफ्तार कर लिया है। यह पूरा घटनाक्रम दिल्ली के मॉडल टाउन इलाके में एक फ्लैट को खाली कराने को लेकर शुरू हुआ था, जिसकी प्राथमिकी में पहलवान सुशील कुमार का नाम भी शामिल था। बस इसी के बाद 4 मई की देर रात छत्रसाल स्टेडियम में कुछ पहलवानों के बीच कहासुनी हुई, जो झगड़े में तब्दील हो गई और इस घटना में 23 वर्षीय पहलवान सागर धनखड़ की मौत हो गई। यही नहीं, स्टेडियम में सागर और उनके दो दोस्तों पर अन्य पहलवानों ने कथित रूप से हमला कर दिया था। बताया जा रहा है कि हमला करने वालों में सुशील कुमार और उनके साथी भी मुख्य रूप से शामिल थे। जांच के दौरान घटना की सीसीटीवी फुटेज भी बरामद हुई थी। फुटेज में दो गुटों में, जिनमें सुशील कुमार भी शामिल थे, उनका झगड़ा हो गया था। फुटेज में सभी लोग सागर को पीटते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसमें सुशील कुमार भी सागर व दो अन्य पीड़ितों पर हॉकी चलाता दिखा। फुटेज और वीडियो सुशील के खिलाफ अब तक का सबसे बड़ा सबूत माना जा रहा है। इन सबूतों के आधार पर सुशील पर इनाम घोषित कर दिया गया था। तब से पुलिस को सुशील की लगातार तलाश थी। पुलिस ने दिल्ली के अलावा पंजाब, यूपी, उत्तराखंड और हरियाणा में भी खोजबीन की। बहुत से ठिकानों पर पुलिस ने छापा मारा, पर सुशील का कोई सुराग न मिला। सुशील के बारे में पुलिस को सबसे पहले जानकारी उत्तराखंड में होने की मिली। उसके बाद पांच अलग-अलग राज्यों में पुलिस छापेमारी करती रही। शनिवार को यह खबर भी उड़ी कि पंजाब पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है सुशील कुमार को, पर दिल्ली पुलिस के उच्चाधिकारियों ने इस बात को सिरे से खारिज कर दिया। फिर रविवार सुबह मुंडका इलाके से सुशील और आरोपी अजय की गिरफ्तारी की खबरें आई, जिसकी CP special cell Neeraj Thakur ने भी पुष्टि की।
सुशील कुमार पर कई धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। वाकई इसे ही शायद फर्श से अर्श पर आना कहते हैं। लाखों युवाओं के आदर्श देश के जाने माने ओलंपिक मेडलिस्ट सुशील कुमार की ये दास्तान सुनकर मन के गलियारे में सन्नाटा छा जाता है, लेकिन होनी के आगे किसकी चलती है। आपको ये सनसनी कैसी लगी जरूर बताइएगा। अपराधी बाबा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर करें और वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए नीचे बनी इस घंटी को दबाना ना भूलें, ताकि देश विदेश की सनसनीखेज खबरें बिना देरी किए आप तक पहुंच सकें। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहें अपराधी बाबा।